प्यारे दोस्तों, कैसे हैं? स्वागत है Didi Ki Recipe में। तो हम बनाने वाले हैं सहजन का अचार। जैसा कि सीज़न चल रहा है सहजन का, मतलब सहजन बहुत भर भर के आ रहा है मार्केट में। और वैसे भी हम लोग गांव में रहते तो क्या हुआ, कल जो आंधी तूफान आई थी ना, उसमें हमारा सहजन का पेड़ गिर गया है। और तो हम बनाने वाले हैं सहजन का अचार। तो चलिए, वीडियो आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और ढेर सारा प्यार दें वीडियो को। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए दोस्तों, ये जो सब्जी है, सब्जी के साथ ये बहुत ही फ़ायदेमंद सब्जी है, क्योंकि इसे इसकी पत्ती, इसके फूल और इसके डंठल, मतलब हर एक चीज़ इसका उपयोग में लिया जाता है, कुछ भी वेस्ट में नहीं जाता। और ये बहुत ही प्रोटीन और फाइबर से भरपूर है, बहुत ही हेल्दी सब्जी है। तो हम इसका अचार बनाने वाले हैं ताकि हम इसका उपयोग साल भर कर सकें, मतलब पूरे साल भर इसका इस्तेमाल कर सकें, इसलिए हम इसका अचार बनाने वाले हैं। क्योंकि ये सब्ज़ी सीजनेबल है, हमेशा नहीं मिलती, हालांकि कहीं-कहीं मिलती है, लेकिन हमारे गांव में बस ये सीज़न में ही पाया जाता है। तो हमने लिया है बेबी ड्रम स्टिक यानी सहजन। तो इसे हर जगह अलग-अलग नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले हमने इसकी डंठल निकाल के इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट किया, इसे ज़्यादा बड़े टुकड़ों में कट नहीं किया है। तो अचार के लिए छोटे टुकड़ों में ये अच्छा लगता है। तो आप इस अचार को ज़रूर ट्राई करना मेरे तरीके से। आपने बहुत तरीके से अचार खाया होगा, लेकिन एक बार मेरे तरीके से बनाइए। बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत सिंपल रेसिपी, और आप इसे साल भर स्टोर करके खा सकते हैं। मतलब एक बार बनाएंगे ना तो साल भर चलेगा और बिगड़ेगा नहीं, बिल्कुल मेरी गारंटी है। मतलब मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो ज़रा भी नहीं बिगड़ेगा। आप वीडियो को पूरा देखिए तब आपको समझ में आएगा। तो वीडियो पे पूरा बने रहिए। और यहाँ पे मैंने कट करके इसे धूप में डाल दिया ताकि इसकी नमी उड़ जाए। तो यहाँ पे कपड़ा बिछा लिया है मैंने और इसे सारा का सारा इसे फैला देना है। तो धूप हमें इसे एक घंटे के लिए दिखाना है, ज़्यादा धूप इसे नहीं दिखाना है, वरना ये सहजन है ना काले पड़ने लगते हैं। तो हरे हरे रहेंगे ना तो अच्छे दिखते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैं इसमें मिर्ची भी ऐड करूँगी ताकि ये मैं इसमें अचार में दो दो आ, मतलब चीज़ों का स्वाद दिलाऊंगी, मिर्ची और सहजन का दोनों का मैं अचार यहाँ पे बनाने वाली हूँ। मतलब आप एक, एक ही साथ दो दो अचार का स्वाद ले पाएंगे। तो मैंने यहाँ तो अपने खेतों से मिर्ची तोड़ लाई थी ना, तो उसे क्या करना है, बीच से चीरा लगा लेना है अच्छे से। फिर इसमें हम ना नमक ऐड करेंगे, नमक ऐसे भर देना है और इसे भी धूप दिखा देना है एक घंटे के लिए। फिर मैंने यहाँ पे, अ, पाव किलो से कम थोड़ा 200 ग्राम सरसों लिया, इसकी हमें दाल बना लेना। आप यहाँ पे रेडीमेड दाल भी ले सकते हैं। और यहाँ पे इसका ना दाल इस तरह सिलबट्टे पे पीस के मैंने बना लिया था और इसे सूप से पछोर लेना है इस तरह से।
तो ये जो सरसों है ना दोस्तों, ये कच्ची है, मतलब कच्चा इस, इस्तेमाल किया जाता है तो बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे मसाले देख लीजिए, मैंने दो बड़े चम्मच सौंफ लिए, एक चम्मच कलौंजी और दो चम्मच यहाँ धनिया अक्खा वाला लिया है और काली मिर्च के कुछ दाने हैं, तीन चार लौंग है और दो चम्मच जीरा है और वो हमने जो सरसों तैयार किया था वो है और लहसुन की कुछ कलियाँ हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम धनिया को भून लेंगे। तो आँच एकदम धीमा ही रखना है, मैंने 120 डिग्री पे इसे भुना है। तो हल्की आंच में इसे भूनेंगे तो मसाले हमारे जलेंगे नहीं और अच्छे से भूनेंगे। तो मैंने यहाँ पे लवंग, काली मिर्च, जीरा, सौंफ, कलौंजी यानी कि मंगरेला डाल के इसे धीमी आंच पे भूनना है। मतलब मसाले का एकदम ख्याल रखना है, जलाना नहीं है मसाले को बिल्कुल। और यहाँ पे मैंने दो चम्मच मेथी लिया है और मेथी को भी बीच में मैंने डाल के इसे भुना है और फिर मैंने यहाँ पे अजवाइन लिया है। तो मसाले कितना डालना है और कौन-कौन से डालना है आप ध्यान से देखना, तभी आपको समझेगा। वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना और ध्यान से देखते जाना। तो यहाँ पे धीमी आंच पे हम इसे भुनेंगे और आप एक बार इस वीडियो को देख लेंगे, आपको बार-बार वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे मसाले हमारे भुन गए, थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं, फिर हम इसे पीस लेंगे और एक ही बार में आपको सारा का सारा समझ में आ जाएगा। तो मसाले को हमें ज़्यादा महीन नहीं करना है, दरबरा सा ही मसाला हमें यहाँ पे तैयार कर लेना है। अब हमने फिर से कढ़ाई ली है और कढ़ाई में डालेंगे चार बड़े चम्मच तेल और यहाँ पे हमने ऐड कर दिया है सहजन। तो सहजन हमें एकदम धीमी आंच पे हल्का सा भुनना है, इसे मतलब एकदम पकाना वकाना कुछ भी नहीं, बहुत ही ध्यान से भुनना है ताकि इसका जो पानी बचा खुचा हो ना अच्छे से मतलब पक जाए, उड़ जाए। तो मतलब बहुत ही धीमी आंच पे कलाना, इसलिए हमने तेल कम लिया। ज़्यादा तेल लेंगे तो हमारा सहजन ना पक के सब्जी बन जाएगा। और यहीं इसी स्टेज पे हमने मिर्ची को भी ऐड कर लिया है। तो मिर्ची को भी हमने धीमी आंच पे ही भूनना है, मतलब इसका कच्चापन निकल जाना चाहिए और जो पानी है वो भी उड़ जाना चाहिए, इसलिए हम इसे भून रहे हैं। तो धीमी आंच पे कम से कम तीन से चार मिनट की धीमी आंच पे भून लिया है। फिर हमने यहाँ पे खड्डा कर लिया है ताकि तेल इकट्ठा हो जाए। और इसके बाद हम इसमें दो चम्मच हींग डालेंगे। हींग बहुत ही ज़रूरी है, हींग से डाइजेशन बना रहता है, तो हींग आप भूले नहीं, ज़रा भी स्किप ना करें हींग को। और यहाँ पे हमने दो चम्मच लहसुन की कलियाँ थी, उसे दरबरा कर लिया था, उसे ऐड कर देंगे। और जो हमने मसाले तैयार किए थे ना, तो उसे डाल देना है। दो बड़े चम्मच यहाँ पे हम हल्दी ऐड करेंगे और इसके बाद हम डालेंगे सरसों, जो हमने सरसों का दाल बनाया था उसे डाल देंगे और दो बड़े चम्मच भर के हम इसमें लाल कश्मीरी मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। उससे क्या है ना, कलर बहुत बढ़िया आएगा, तीखा नहीं लगेगा। और नमक हम इसमें स्वाद अनुसार डालेंगे, थोड़ा सा बढ़ा के नमक डालेंगे। नमक से क्या होता है ना, जो अचार रहता है उसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है और नमक थोड़ा अचार में चटपटा रहता है, फ्लेवर आता है, तो उस नमक को बढ़ा के डालना चाहिए, क्योंकि जो सब्जियां हैं ना, सहजन है ना, नमक को सोख लेता है, तो नमक को हमेशा बढ़ा के डालना चाहिए अचार में, तब ये अच्छा लगता है। तो इतना काम हो गया हमारा, ठीक है। तो अब क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ा सा इसे ठंडा होने देना है। और उसके बाद मैं बताती हूँ, नम इसमें हम नींबू का जूस ऐड करेंगे, क्योंकि ये ठंडा हो जाएगा ना तभी नीम नींबू का जूस डालना है इसके अंदर, गर्मा गर्म नहीं डालना है। और इसे फिर से हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। यहाँ अचार हमारा बन के रेडी हो गया है। तो एक साफ़ कंटेनर में, सूखे कंटेनर में इसे हम भर लेंगे। तो यहाँ पे जार था, तो यहाँ जैम का डब्बा था, तो उसे मैंने धो लिया था। और अच्छे से इसे धूप दिखा देना है, मतलब जो भी बर्तन हम इस्तेमाल करें उसमें पानी ज़रा भी नहीं लगना चाहिए। इस तरह से हमें अचार ये बनाना है, मतलब आपके हाथ भी सूखे रहना चाहिए, साफ़ सुथरे रहने चाहिए, और जो जो हम बर्तन यूज़ करेंगे वो भी साफ़ सुथरा और सूखा रहना चाहिए, मतलब पानी का बिल्कुल यहाँ पे वो नहीं रहना चाहिए, छुआव नहीं रहना चाहिए, तब हमारे अचार की सेल्फ लाइफ बढ़ेगी, नहीं तो अचार आप ख़राब हो जाएगा तो फिर आप बोलोगे आपने बताया नहीं है। यहाँ पे देखिए कितना खूबसूरत और कितना चटपटा चटाकेदार यहाँ सहजन का अचार बन के रेडी हो गया है। आप यहाँ पे मैंने दूसरा डब्बा भी ले लिया, क्योंकि डब्बे मेरे छोटे-छोटे, तो छोटे-छोटे डब्बे क्या होता है ना, मतलब आप खाते जाएंगे और ख़त्म होते जाएंगे तो अच्छा रहता है। मतलब बड़ा डब्बा लो और बच्चे भी अगर छूते छाते रहते हैं किससे भी, मतलब बच्चे इतना ध्यान नहीं देते, तो क्या होता है ना, अचार बिगड़ जाता है। तो छोटे-छोटे कंटेनर में भरेंगे ना तो ख़त्म होते जाएगा, इस्तेमाल करते जाएंगे। तो देखिए आ गया ना मुंह में पानी।
अचार जो रहता है दोस्तों, उसे दो तीन दिन के बाद खाएंगे ना तब टेस्ट अच्छे से आता है। तो दोस्तों आई होप ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो आप भी सहजन का चटाकेदार अचार जरूर बनाइए और इनके साथ वीडियो शूट करने में बहुत ही मेहनत लगती है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, till then thanks for watching.